15 अगस्त को लाल किले की प्राचीर से प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी ने इस बार जिन तमाम योजनाओं का ऐलान किया उसमें से प्रधान मंत्री जन आरोग्य अभियान योजना का भी एक ऐलान किया गया जिसमें प्रधान मंत्री की तरफ से दावा किया गया कि 50 करोड लो सही होगी हमारे कारे-कारी संपादक सतेंद्र व्रंजन है सतेंद्र एक तो इसननावी जाल है बमश्किल से च्छे महिने आठ महिने बचे हुए हैं इससे लागू करने को लेकर और उस पर से तरह तरह की आशंकायें जैसे एक तो ये की बीमा राशी कितनी होगी सरकार पहले जहां पर 700 से 1000 रुपे बीमा के लिए जमा कराती थी, अब वो बीमा राशी बढ़कर 765 रुपे बताया जा रहा है, अगर 5 लाग की बीमा राशी होगी तो प्रीमियम 765 रुपे हो जाएगा, इसको लेकर सवाल उठाया जा रहा है, दूसरा ये कि कई ऐसे राज्ये हैं, खास कि जादा से जादा लोगों को इसका फायदा पहुचाए जाए सके, क्या है इस तरह कि कुछ सपष्टा आई है इस इसको लेकर अभी बहुत जादा कोई सपष्टा नहीं है, इसलिए कि अभी तो सबकार ने कई उसमें नीती आयोग के साथ समीती बनाई थी, उसने कुछ इ इसके इंप्लिमेंटेशन को लेकर है, इंप्लिमेंटेशन के कई उसमें दिक्रते हैं, लेकिन एक बुनियादी जो दूसरा सवाल है, वो है कि बीमा आधावित यूनिवर्सल हेल्थ केर देने की जो सोच है, इसका अब दुनिया के पास अनु हो है, कई देशों का अनु हो इसलिया नहीं मिली है, जब बेसिक स्वास्ति केंद्र ही नहीं है, तो फिर इन योजनाओं इन अभियानों का क्या हश्रों हो दिक्त यह है कि जो योजनाएं होती है, जो बीमा योजना होती है, उसका मुख खिलाब तब मिलता है जब मरीज हॉस्पिटलाइज होता है, जम लोग जानते ही हैं कि अपने देश में कहा जाता है कि भारत में सबसे जादा अपने पौकेट से मर जाते है, और अपने पौकेट से खर्च करते हैं, कंसल्टेशन फीस देने में दवाईयां करेदने में तो जो उनिवर्सल हेल्थ केर का बेसिक रिक्वार्वेंट यह माना जाता है कि पहले हर जगा रात्मिक चिकत्सा केंद्र हों जहां दवाईयां हों एक मॉडल था जैसे गहलोत जब चीफ मिनिश्टर थे मुख्य मंतरी न कुछ दो योजना यह जहलो जिसमें दो पाइंडायू के जम एक out के expressions यह और जो जोंकी फीदा की यह उत्या होग होताMoreनल में लेख Tschbe!! लोग नहीं कर पारे हैं या तरह किस इदाम को उप्योग नहीं कर पारे हैं तो इतने बड़े पहिंदर्टरॉant यही हमने का इसके अन्वह हैं, अब चुकि जो आज की सर्कार है और प्रधान मंत्वी जी के कारे सहली का हिस्सा है कि वो कुछ मेगा करना चाहते हैं, कुछ बड़ा, जिससे एक संदेश जाए कि यह तो कुछ नहीं बात हो गई, पहली बार हो गया, तो उन्होंने पांच ला में इंबुलेंस की सिवाए नहीं हैं, अस्पताल नहीं हैं, एक जिला अस्तर पर जो प्राइमरी हेल्थ केर की बेवस्ताएं नहीं हैं, तो जो सेकंडरी और जो ट्रैसरी जो लेवल की चीजें जब होस्पिटलाइजेशन का होता है, उस पर अगर वीमा का लाब मिल भी सक हो तो उससे कोई बहुत दुनियादी फर्क नहीं पर दुनिया भर का यह हैं, इस साल के बजट में लगवग 2,000 करोड रुपए इस स्वास्त वीमा योजना के मदे नजर आईशमान भारत में दिया गया था, क्या ये बजट परियाप्त होगा 5,000,000 की वीमा कराने वाले 10, 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 तो यह तो बस एक इंप्रेशन पैदा करने की बात है वैसे भी जो मेरा जो दलील मैं देना चाहता हूं यह दुनिया भर का अन्भाव है कि यहां पर भी पॉब्लिक सेक्टर में अच्छी स्वास्ट सेवाए नहीं हैं वहां के लोगों को अच्छी स्वास्ट सेवाए नहीं मिलती हैं और इसमें जैसा कि Britain का National Health Service है उसको एक दुनिया का model के रूप में माना जाता है तो इसलिए मान प्रियांतर वो लाब कंपनिया ले जाती हैं जो बेनिफिसियरी हैं उसका लाब नहीं होता है विमा की हम लोग परसनल जो भीमा लेते हैं उसमें अपने बीमा की वेकम को लेने के लिए कितने चेकर काटने पड़ते हैं और उस वह भी तब भी उसका पूरा फायदा नहीं पैसा तो उसमें चला जाएगा और दूसरा ये भी है कि अगर 60 और 40 का रेशियो रखा गया है खच का यानि 60% केंदर सरकार देगी और 40% राजे सरकारे लगाएंगी तो क्या राजे सरकारों के पास इतना पैसा है या उस तरह की योजनाएं हैं जिसमें वो लगा सकती है कि ये भी देखने की बात होगी बहराल इशू ये है कि सरकार ने एक अभियान का एलान तो बहुत बड़े पैमाने पर कर दिया है लेकिन इसके लागू करने की जो छोटी छोटी दिक्कते हैं उसकी तरफ ध्यान नहीं है और दूसरा तमाम जानकार इस बात से इत्तफाक रख होती तो शायद ये जादा बहतर होता बनिस्पत स्वास्तवीमा योजना के किसी भी तरह की स्वास्तवीमा योजना के फिल्हाल की सिती में तो यह नहीं कहा जा सकता कि सब लोग इसका फायदा उठा ही पाएंगे लेकिन कुछ जगों पर मॉडल के तौर पर चला रही है उससे ये योजना कैसे भिन होगी और कैसे लोग इसका लाव उठा पाएंगे जब अभी सिर्फ तीन से पांच परसंट लोगी बड़ी-बड़ी योजनाओं का या बीमा राशी का लाव ले पा रहे हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आपका सतिंद्रेंजन नमस यहाई है यहाँ है आपका रहे हैं रहे हैं वहाँ है यहाँ है यहाँ